जयती जयती शनिदेव दयाला करत सदा भक्तन परती पाला नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में दोस्तों आज हम आपके लिए बहुती चवर्दस वीडियो लेकर आए हैं शाम के समय काले कुट्टे को पिला दें सिर्फ ये एक छोटी सी चीज इतना आएगा पैसा कि समाल नहीं पाओ जय जय शनिदेव दोस्तों शनिदेव हिंदू धर्म में पूजे जाने वाले सभी देवी देवताओं में से एक है ये माना जाता है कि शनिदेव मनुशे को उसके पाप और बुरे कर्मों के लिए दंडित करते हैं शनिदेव को नियाय का देवता कहा जाता है क्योंकि शनिदेव महराज मनुशे को उसके कर्मों के अनुसार दंड परदान करते हैं कहते हैं जिए शनी देव किसी से क्रोधित हो जाए तो उसका पूरा जीवन बरबाद कर देते हैं। उसे जीवन के हर छेत्र में आतफलता की प्राप्ती होती है। जैसे धनकी कमी होना, बार-बार किसी का प्यमारी से परिशान होना, बंते-बंते काम बिगड़ जाता है। आदी ये सभी समस्याएं सनी दोष के कारण ही होती है। वहीं, दोस्तों, अगर सनी देव किसी से प्रसंद हो जाए, तो उसे जीवन की घर खुचिया स्वें सनी महराज देते हैं। और वे व्यक्ति हमेशा तरक्टी की सेडिया चड़ता चला जाता है। साथ ही हर कारण में सपलता प्राप्त उसे होने लगती है। साथ ही साथ आपको बता दू कि शनी देव का प्रताप ऐसा है कि वह किसी भी व्यक्ति को पल भर में रंक से राजा और राजा को रंक बना सकते हैं। सूर्य पूत्र शनी देव मिट्ट्य लोग के एक ऐसे स्वामी है जो समय आने पर मनुष्य को उसकी अच्छे बुरे करमों के अनुशार उसे सजा देकर उसे सुधारने के लिए प्रेरित करते हैं। वहीं जब सनी देव किसी के कुंडली में आकर बैठते हैं उसे जीवन की तमाम प्रकार की वुष्किलों का सामना करना पड़ता है। जिसे करने से कुंडली में लगे भयानक से भयानक सनी दोस भी पल भर में खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप सनी की साड़े साती या सनी की दहिया से परिशान हो तो आज हम आपको सास्त्रों में लिखा एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं। जिसे करने से आपको सनी के सभी दोसों से मुक्ति मिल जाएगी। और न्याय के देवता सनी देव की किरपा हमेशा आप पर बनी रहेगी। दोस्तों उपाय बताने से पहले जान लेते हैं कि जब शनी देव की साड़े साती या धहिया जीवन में लगती है तो उसका व्यक्ति के जीवन पर क्या परवाव पड़ता है। साथी साथ दोस्तों आप कमेंट बोक्स में जैश शनी देव अवश लिग दें ताकि आपको भी शनी देव की क्रिपाद्रष्टी मिलती रहे। साड़े साथ साल की साथी और धाए साल की धहिया के वक्त शनी देव जातक को उसके कर्मों का फल देना सुरू करते हैं। काम रुकने लगते हैं, सफलता की राह में शनीदेव आकर खड़े हो जाते हैं, ऐसे व्यक्ति को शारिरिक, मांसिक परताड़ना के साथ साथ धन व्याय आदि समस्याओं से गुजरना पड़ता है, जिसके कारण व्यक्ति का आत्म विश्वास कतम होने लगता है, तो आए जा करते हैं, तो आपके लिए अत्यन्ति इलावदायक होगा, क्योंकि दोस्तों शनीदेव को शनीवार का दिन अत्यन्त प्रिये हैं, दोस्तों किसी भी दिन सुबह जल्दी उठकर के शनान आदि से निर्वत हो जाए, अपने दिन चल्दे की किदियाओं से भी निर्वत हो ज करें, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि आप इस उपाय को किसी भी वार को किसी भी दिन को कर सकते हैं, बस आपको यह उपाय सुबह जल्दी उठकर ही करना है, अब सरव पर थम आप अपने नजदी के किसी भी शनी मंदिर में जाएं, वहां जाने के बाद आप सबसे मंत्र एक बार फिर सुलें दोस्तों, ओम शम शनिश्चराय नमा, दोस्तों इस मंत्र का जाप आपको 108 बार करना है, जाप पूरा हो जाने के बाद आप सनीदेव को कोई भी काली वस्तू, जैसे के काले उड़त, काले तिल, इस तरह की कोई भी चीज या लोहो की वस्तू, आप उने अर्पित करें, दोस्तों इसके बाद आप अपने घर वापस आजाए, घर वापस आजाने के बाद आप अपने घर में थोड़ा सा दही लेकर के उसमें चार जाने चीनी के डाले, यानि कि थोड़ा सा चीनी या शक्कर या देशी खांड आप उसमें मिला दे, उस सब्सक्राइब के बाद आपकी धीरे-धीरे सभी परिशानियां खत्म होने लगेंगी आपकी घर में धन आने लगेगा धन आने के नए-णे मार्क खुलने लगेंगे नोकरी में प्रमोशन होने की उम्मीदे बढ़ेंगी साथ ही साथ आपके व्यवसाय में भी आपको तरक्की मिलेगी जिन व्यक्तियों का विवा नहीं हो रहा है या विवा में अर्चने आ रही है उनके लिए भी नयरिस्टे आने के संभावनाएं दाग्रित होंगी साथ ही साथ लिस्ते तकी तिकने भी लगेंगे जिन लोगों को प्रेम संबंध है या प्रेम विवा करना CHAT is उन लोगों के वीडियो जैने दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो ता आप इसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें जै शनीदेव या फिर जै बजरंग बले